दस्तावेजी तोर पर तो ये सरकारी स्कूल है लेकिन इसकी आड में निजी संस्थान चलाकर मोटा मुनाफ़ा कमाया जा रहा था वाकिया आजमनगर प्रखंड शेत्र की वार्ड नंबर बारा का है जहां उत्क्रमित माध्मिक उच्च विद्याले और उत्क्रमित मध्य विद्याले संचालन में अनिमित्ता को लेकर चर्चा का महौल है लगातार ग्रामेडों की ओर से ब्रश्टा चारी सिक्षकों के खलाफ लगातार विरोध करने के बावजूद सिक्षक अपने मनमाने ढंग से विद्याले का चंचालन कर रही है कुरोना महामारी के दोरान सरकार की गाइडलाइन के मद्य नजर निजी और सरकारी विद्यालियों को बंद किया गया था जिससे सिक्षक के इस्तर पर भी प्रभाव पड़ा लेकिन अब जब सिक्षक विभाग के आदेश के बाद स्कूल दुबारा खोले गए तो सिक्षक सरकार के आदेश को ताख पर रखकर मनमाने धंग से स्कूल संचालन करते नजर आ रहे हैं हमने आके देखा कि उपस्तती में के विद्याले में जो है कोचिंग संटर चल रहा है बच्चे के किलास के हिसाब से रेट है किसी का 200 है किसी का 300 है जो भी जिसका आप यह है इस काले खेल में प्रकंड सिक्षा पदा अधिकारी के साथ साथ वरिय पदा अधिकारी भी मूख दर्शक बने हैं लगातार सिक्षकों के अनुपस्तती बच्चों के भविश को अंधिकार में धकेल रही है वहीं लगातार ग्रामेडों के विरोध के बावजूद सक्षा विभाग के कानों में जू तक नहीं रेंगती हट तो तब हो गई जब ग्रामेडों ने बताया कि विध्याले में स्कूल के वाक्त विध्यारतियों से शुल्क लेकर पहाया जा रहा है वहीं छात्रों से विध्याले का नाम पूछे जाने पर वो स्कूल का नाम तक नहीं बता सकी सभी विध्यारतियों ने खुद भी कहा कि हर माह निजीर शुल्क लेकर उन्हें पढ़ाया जाता है फिलाल इतनी बड़ी अनिमिता और इतनी बड़ी लापरवाही को लेकर विभागी अधिकारी भी मोन है और अनिमिता का खेल बदस्तूर जारी है जै प्रकाश भगत टाइम्स न्यूस आजम नगर